प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप मिश्रा आज फाइन आर्ट्स के सब्जेक्ट को लेकर के ट्वेंटी क्वेश्चन का वीडियो बना रहा हूँ। उसके साथ साथ आपको बहुत सारे क्वेश्चन और मिलेंगे जिसमें लगभग फिफ्टी क्वेश्चन तक पहुँच सकते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और देखिए कि आपके लिए कितना लाभकारी है। जैसे इसमें पहला क्वेश्चन है, किस ग्रुप की स्थापना द्वितीय विश्व युद्ध के समय हुई? तो कलकत्ता ग्रुप की स्थापना द्वितीय विश्व युद्ध के समय हुई थी। क्वेश्चन नंबर दो, कला दमित वासनाओं का उभरा हुआ रूप है, किसने कहा है? तो फ्रायड ने कहा था। यहाँ पर अब परिभाषा आ गई है तो दो चार परिभाषाएं हम और देखते हैं। जैसे अनुकरण ही कला का मूल है, किसने कहा? अरस्तु ने कहा। अनुकरण ही कला का मूल है तो किसने कहा था? अरस्तु ने कहा था। कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है तो किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। अगला है, कला आदि भौतिक सत्ता को व्यक्त करने का माध्यम है। कला आदि भौतिक सत्ता को व्यक्त करने का माध्यम है तो किसने कहा? हीगल ने। कला मानव की दमित भावनाओं की अभिव्यक्ति है, ये तो आपको मालूम ही है, किसने कहा? फ्रायड ने। अगला है, कला हमारी भावनाओं की अभिव्यक्ति है तो इसको किसने कहा? टॉलस्टॉय ने। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या कहा? कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है तो इसको किसने कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, बसावन किसका दरबारी कलाकार था? तो बसावन अकबर का दरबारी कलाकार था। यहाँ बात आ गई है मुगल काल की, अकबर की, तो इनके बारे में हम दो चार क्वेश्चन और जान लेते हैं। जैसे अकबर का समय पीरियड क्या था? तो इनका समय काल था पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच। अकबर हुमायूं का पिता था और अकबर का बेटा था जहांगीर, और जहांगीर की माँ थी जोधाबाई, जो अकबर की पत्नी थी। इन्होंने ही आगरा के समीप, जो उत्तर प्रदेश में है, फतेहपुर सीकरी नामक एक स्थान पर एक नगर बसाया, जहां पर बहुत सारे महलों का निर्माण करवाया और वहीं पर ही बुलंद दरवाज़ा का निर्माण करवाया।
प्यारे दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, कलमकारी किस पर की जाती है? तो कलमकारी कपड़े पर की जाती है। क्वेश्चन नंबर पाँच, आर्यों ने किस धातु की खोज की थी? तो आर्यों ने लोहा की खोज की थी। कुम्हार के चाक का प्रयोग किया किस सभ्यता में हुआ था? तो कुम्हार के चाक का प्रयोग सर्वप्रथम मैसोपोटामिया की सभ्यता में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सात, प्रोफेसर श्याम शर्मा की ख्याति किस रूप में है? तो प्रोफेसर श्याम शर्मा जी एक मूर्तिकार के रूप में विख्यात हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, पिछवई किस क्षेत्र का है? तो ये नाथ द्वारा का है। किस क्षेत्र का है? नाथ द्वारा का। क्वेश्चन नंबर नौ, आर के लक्ष्मण का निधन हुआ कब हुआ? तो आर के लक्ष्मण का निधन 26 जनवरी 2015 को पुणे में हुआ था। प्यारे दोस्तों, आर के लक्ष्मण एक कार्टूनिस्ट के रूप में विख्यात हैं। क्वेश्चन नंबर दस, बाज नामक चित्र का चित्रकार कौन है? तो मंसूर है। अब यहाँ पर बात आ गई है मंसूर, तो आपको मालूम होना चाहिए कि मंसूर किसका दरबारी कलाकार था। तो मंसूर था जहांगीर का दरबारी कलाकार। अब यहाँ पर बात आ गई जहांगीर की, तो आपको मालूम होना चाहिए कि जहांगीर का समय पीरियड क्या था। जहांगीर का समय पीरियड था 1605 से 1627। जहांगीर के समय चित्रकला सर्वोत्कृष्ट थी, मतलब चित्रकला के लिए जहांगीर का समय स्वर्णकाल के रूप में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, सैनिक का स्वप्न नामक चित्र की रचना राफेल ने किस उम्र में की थी? सैनिक का स्वप्न नामक चित्र की रचना राफेल ने किस उम्र में की थी? तो ये सत्रह वर्ष की उम्र में की थी। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, बसोहली शैली में चित्रित गीत गोविंद के कलाकार हैं। तो इसके कलाकार कौन थे? मनकू। यहाँ पर आप बात आ गई है गीत गोविंद, तो गीत गोविंद नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? जयदेव। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, सांची की सालभंजिका यक्षी किस काल की है? तो सांची की सालभंजिका यक्षी आंध्र काल की है। हाँ, कभी-कभी पूछ लिया जाता है यक्षी की मूर्ति कितने आयाम की है, तो ये त्रिआयामी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार चौदह, अकबर का आर्ट स्टूडियो कहाँ स्थित है? तो अकबर का आर्ट स्टूडियो फतेहपुर सीकरी में स्थित है, जिसके बारे में अभी मैं पहले बता चुका हूँ। लेकिन अब एक बार अकबर का नाम आ गया है तो इनके बारे में एक दो क्वेश्चन हम रिवाइज कर लेते हैं। जैसे अकबर का समय पीरियड क्या था? पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच। अकबर के बेटे का क्या नाम था? जहांगीर। अकबर की बीबी कौन थी? जोधाबाई। जोधाबाई के लिए ही फतेहपुर सिकरी में इन्होंने बहुत सारे महल बनवाए और वहीं पर बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? तो सर्वप्रथम दादा साहब फाल्के पुरस्कार देविका रानी रोरिक को दिया गया। तो यहाँ पर बात आ गई है दादा साहब फाल्के पुरस्कार की। तो आपको मालूम होना चाहिए अमिताभ बच्चन को कौन से नंबर का दादा साहब पुरस्कार दिया गया? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार सिक्सटी सिक्सवां नंबर का पुरस्कार अमिताभ बच्चन को दिया गया। अब बात आ गई है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ है? तो सलारगंज संग्रहालय हैदराबाद। यहाँ पर बात आ गई अब संग्रहालय के बारे में, तो थोड़ा से हम संग्रहालय की संग्रहालय के बारे में बात करते हैं। जैसे ललित कला अकादमी नई दिल्ली की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ चौवन में। इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डीपी राय चौधरी। अब यहाँ पर बात आ गई डीपी राय चौधरी की, तो डीपी राय चौधरी का जन्म अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था बांग्लादेश में, और ये एक मूर्तिकार के रूप में विख्यात हैं और इनकी सबसे विख्यात मूर्ति है श्रम की जीत, मजदूरों की जीत, जो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली के सामने बनी हुई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह। हाँ, और इसके साथ साथ और भी संग्रहालय हैं, जैसे त्रिवेणी कला संग्रहालय, ये भी नई दिल्ली में है। इसके बाद वाराणसी भारत भवन वाराणसी, भोपाल भारत भवन और भारत कला भवन वाराणसी में है और भारत भवन भोपाल में है, मध्य प्रदेश। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत कला भवन वाराणसी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर। अब यहाँ पर बात आ गई वाराणसी की, तो एक बार हम इस पर चर्चा करते हैं। वाराणसी के नज़दीक सारनाथ नामक स्थान पर भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था। तो यहाँ पर भगवान बुद्ध की नाम आ गई, बात नाम आ गया है। तो हम बात करते हैं बोधि गया मंदिर कहाँ है? तो बोधि गया मंदिर बिहार में है। अगला है लिथोगा लिथोग्राफी की खोज किस शताब्दी में हुई? तो लिथोग्राफी की खोज अठारहवीं शताब्दी में हुई थी। लिथोग्राफी की खोज किस शताब्दी में हुई? तो लिथोग्राफी की खोज अठारहवीं शताब्दी में हुई थी। अगला क्वेश्चन नंबर नौ, उन्नीस, पेंसिल की कितनी डिग्री दिखाई देती है? तो पेंसिल की पंद्रह डिग्री दिखाई देती है। अब यहाँ पर बात आ गई है पेंसिल की, तो थोड़ा हम पेंसिल के बारे में बात करते हैं।
पेंसिल में एच जो होता है हार्ड होता है और बी जो होता है ब्लैक होता है। जैसे एच वन एच टू इस तरीके से लगता है तो हार्डनेस में आता है और ब्लैक में होता है तो B one B two B six B five B twelve eleven जो भी आगे चलता है वो ब्लैकनेस में जाता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है भूसा गाड़ी चित्रकार, भूसा गाड़ी किस चित्रकार, चित्रकार कौन है? भूसा गाड़ी नामक चित्र का चित्रकार कौन है? तो भूसा गाड़ी नामक चित्र का चित्रकार कांस्टेबल है। यहाँ पर बात आ गई है कांस्टेबल की। तो कांस्टेबल जो है बादलों का बड़ा अच्छा चित्र चितेरा था। और इसके साथ साथ हम दो चार क्वेश्चन और देखते हैं, जैसे कि बादामी गुफा और अजंता गुफा, एलोरा गुफा, सित्तनवासल, ये सब कहाँ हैं? तो यहाँ पर बात करते हैं थोड़ा एलोरा गुफा के बारे में। एलोरा गुफा में टोटल चौंतीस गुफाएं हैं, जिसमें एक से लेकर के बारह तक बौद्ध धर्म, तेरह से उनतीस तक ब्राह्मण धर्म और तीस से चौंतीस तक जैन धर्म से रिलेटेड है। यहाँ पर सोलह नंबर गुफा में भगवान शिव का मतलब कैलाश मंदिर स्थित है, जो कैलाश की जान कहा जाता है, और बत्तीस नंबर गुफा को इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है।